असलाम लेकुम फ्रेंड्स क्या हाल है आप लोगों के आई होप कि आप सब ठीक होंगे और हम भी अलहमदल्ला बिल्कुल ठीक हैं और देखें हम यहां पर इंजॉय करहें हैं कुईत का वैदर तो आज में कुईत का वैदर है ना बहुत ही अच्छा हो रहा है गर्मी यहां पर बिल्कुल खत्म हो चुकी है और सर्दियां स्टार्ट होने वाली है तो यही मौसम होता है जहां पर आप दिल खोल के घूम सके मतलब कि इसके बाद तो यहां पर इतनी जादा सर्दियां स्टार्ट हो जाती है कि फिर कहीं जाना बहुत मुश्किल हो जाता है और साथ में अगर छोटे बच्चे हो तो और भी आप नहीं जा सकते क्योंकि हवाई इत्म ठंडी चलती है बच्चों की तवियत वगरा खराब उने लगती है लेकिन इस वक्त यहां का जो क्लाइमेट है बहुत अच्छा है बहुत प्यारा है आप जहां चाहे ना वहां जा सक कल उन्होंने जाना है साइट लिए तो वैसे तो हमारे घर के पास जो बीच है ना हम वहां पर जाने वाले थे लेकिन वहां पर ना बहुत जादा रश होती है तो इस वज़़े से हम ना दूसरी बीच पर आगे यह है क्वेट मैजिक का बीच यहां पर गार्डन है वीच है शॉपिंग मॉल्स हैं बहुत सारी चीजे हैं यहां पर बहुत सारी राइट्स हैं बच्चों के लिए अलग हैं बड़ों के लिए अलग हैं फूट कोट है मतलब यह कि अगर आप सुबह से यहां पर आते हैं तो पूरा दिन आपका एजिली स्पैन हो सकता है लेकिन हम यहां पर आके ना तो हम राइट पर गए हैं और ना हम बीच की तरफ गए हैं यह एक ग्रीन पूशन था तो बस हम यहां पर आये इस लिए क्यूंके बच्छों ने साइक्लिंग करनी थी इसके पहले पी यह लोग एक दो बार चाचुके साइकल चलाने लेकिन मतलब इतना खुल के बहुत अच्छी जगह थी कि जहां पर वह आराम से साइकलिंग कर सके अच्छा यह जो टाइम था ना तो हम नमाज के फॉरण बाद आ गये थे दोपहर का वक्ता तो बहुत अच्छा क्लाइमेट था इसलिए यहां पर रश थोड़ी सी कम थी क्योंके वीकेंड है ना तो ज लेकिन हम अचानक से आ गये थे तो अपने साथ तो बस पानी की बॉटले और बच्चों के लिए वेफ़र या बिस्किट वगरा लेकर आये थे हमने ऐसा कोई प्लान नहीं क्या था कि हमें वहां पर पूरा दिन इस प्लान करना है बस यह था कि बच्चों ने जित की कि उन् सब्सक्राइब यह दो हैं वहाँ पर भश्याज कर सकते हैं रहėं सार भाँ अख्यॆ बाहर धर वहांदा है और पर मासले की उध्यारल लेकिन अस evol ثुने ही नहीं क्योंकि इन्होंने दिल खोल के साइक्लिंग करनी थी तो बस यह सारे बच्चे नहीं यहीं पर खेल रहते हैं अच्छा आज भी ना मर्यम का मूट बिल्कुल अच्छा नहीं था क्योंकि वह रात पर सोई नहीं थी उसको बहुत जाधा कफ हो रहा था तो वह बहुत परेशान कर रहे थी तो हम तो बस उसी में लगे वे थे आखिर तक उसने साइक्लिंग मगरा नहीं की बस वह रोने में लगी थी लेकिन बाकी बच्चों ने बहुत इंजोई किया और जब यह लोग एक साथ मिल जाते हैं तो फिर इन्हें खाने पीने का कोई होशनी रहता उन्होंने बस खेलना रहता है और इंजोई करना रहता है तो माशाला से बच्चों ने काफी एंजोई किया अभी जब यहां का मौसम थोड़ा सा और ठंडा होगा न तो फिर उस वक्त में न हम यहां पर सुबह सुबह आते हैं सन्राइज देखने के लिए और उस वक्त भी यहां का क्लाइमेट ना बहुत अच्छा होता है तो अभी तो फिलहाल बच्चों की स्कूल बगरा है पर आकर करते हैं तो इंशाला जब में नेक्स ताम आओंगी तो सारा क्लिप आपके साथ में सब्सक्राइब करूंगी तो बस बचों ने यहां पर इंजॉय किया थोड़ी देर हम यहां पर रुके हैं और उसके बाद कभी इस फूट को ट्राइब नहीं किया है बस उन्होंने नाम सुनावा था मसाला डोसा इडली मेदू वड़ा क्योंकि यहां पर बहुत सारी साथ इंडियन रेस्टरेंट है और यहां पर बहुत सारे लोग दिये जो साथ इंडिया से है तो हमने सोचा कि कैफ सी और पिज़ा यहां से नजर आता है अलकूत मौल और नजनाटा यहांसे और रात के वक्त में यह ज़ाए वड़ा खूब्सूरत नजर आता है बस बच्चे बिल्कुल भी खुश नहीं थे बस वो हमारे साथ आ गयते लेकिन उन्हें इस खाने में कोई इंटरेस्ट नहीं था तो जैसे तैसे करके थोड़ा बहुत इन्हों ने चखा है बस और बाकी तो इन्हों ने खाया ने लेकिन हम बड़ों ने काफी जादा आपको यह पसंद आया हो अगर आपको यह पसंद आया तो इसे लाइक जरूर करें अपने फ्रेंट्स के साथ में शेयर करें मिलते हैं आपसे नेक्स व्लॉग में जब तक कि अपना खयाल रखें दुआओं में याद रखें अला हाफिस